अगर बारिस न होती तो शायद इतना ध्यान नहीं जाता जितना बारिस के बावजुद भी और जब स्रीनगर में बारिस होती तो ठन भी बढ़ जाती है मुझे भी स्वेटर लगारा पड़ा आप लोग तो यहीं के हैं आप आदी हैं आपके लिए कोई तकलिप का विश्या नहीं होता है लेकिन बारिस के कान थोड़ा बिलंब हुआ हमेज से दो तिन हिस्वों में बाटना पड़ा उसके बावजुद भी विश्व समुदाय को सेल्फ के लिए और सोसाइटी के लिए योगा का क्या महत्मय है योग जिन्दगी की सहज प्रवृत्ति कैसे बने जैसे टूद ब्रस करना हमेशा का क्रम बन जाता है बाल सबाना हमेशा का क्रम बन जाता है उतनी ही सहस्ता से योग जीवन से जब जूड़ता है एक सहज क्रिया बन जाता है तो वो प्रतिपल उसका बेनिफिट देता रहता है कभी कभी जब ध्यान की बात आती है वो योग का हिस्सा है तो जादा तर लोगों के मन में ऐसा रहता है कि यह कोई बड़ी स्प्यूरिचल जर्णी है कोई अल्ला को प्राप्त करने का या इश्वर को प्राप्त करने का या गौड को प्राप्त करने का साक्षात कार करने का यह कारकम है और तब ज़कर के लोग अरे यह तो मेज़े से नहीं हो सकता मैं तो सामाने माग भी हूँ वो रूख जाता है लेकिन अगर इसको सरलता से समझना है ध्यान को जो बच्चे स्कूल में पढ़ते होंगे हम भी जब स्कूल में पढ़ते थे दिन में दस बार हमारे टीचर कहते थ वह भई ध्यान रखो जड़ा द्यान से देखो ध्यान से सुनो अरे तुम्हारा ध्यान कहां आएं ये ध्यान जो है न वह हमारे कॉंसेंट्रेशन हमारा कितना फोकस है चीजों पर हमारा मन किता केंदरी थै उससे जुड़ा विश्ए है आपने देखा होगा बहुत से याद शक्ति बढ़ाने के लिए मेमरी बढ़ाने के लिए कुछ टेक्निक डेवलप करते हैं टेक्निक सिखाते हैं और जो लोग उसको बराबर फॉलो करते हैं तो दीरे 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 उनका मेमरी पावर बढ़ता जाता है वैसा ही ये किसी भी काम में मन लगाने की आदत ध्यान केंद्रित करने की आदत फोकस में में काम करने की आदत उत्तम से उत्तम परणाम देती है स्वयम का उत्तम से उत्तम विकास करती है और कम से कम ठकान से जादा से जादा संतोस मिलता है एक काम करते हैं लेकिन दस जगह पर दिमाग भटकता है तो उसकी ठकान होती है और इसलिए ये जो ध्यान है स्पिरिचल जर्णी को अभी छोड़ दीए उसका जब समय आएगा तब कर लेना अभी तो अपने व्यक्तिकत जीवन में ध्यान केंद्रित करने के लिए अपने आपको ट्रेंड करने के लिए योगा का एक हिस्सा है अगर इतना सहज रुप से आप इसको जोड़ेंगे मैं प उच्व क vergessen के लिए जितना जरूरी है जितना उप्योगी यह जितनी ताकत देता हैं उसका विस्तार सोसाइटी को वी फैदा करता है और जब सोसाइटीगा लाज होताएं तो सभी मानव्यात को लाज होता है विश्व के हर कौने में लाज होताए मैं अभी दो दिन पहले ए मिस्रे ने एक competition और उन्होंने टूरीजम से जुड़े हुए जो आइकनिक सेंटर से वहां पर जो बेस्ट योगा की फोटो निकालेगा या वीडियो निकालेगा उसको एवर्ड दिया और वो जो तस्वीरे में ने देखी मिस्र की बेटी बेटियां सारे आइकनिक पिरामीड अगेरे के पांस खड़े रहकरके अपने योगा की मुद्राय कर रही है इतना आकरशन प्यादा कर रही है और कश्मीर के लिए तो योग एक बहुत बड़ा रोजगार का जरिया बन सकता है तूरिजम के लिए बड़ा आकरशन का केंदर बन सकता है तो मुझे आज बहुत अच्छा लगा ठंड बड़ी मौसम ने भी थोड़ा चुनोतियां प्यादा की फिर भी आप डटे रहा हूं मैं देख रहा था कि हमारी कई बेटियां ये दरी को ही अपने जो योगा मेट था उसी को बारिश से बचाने के लिए उप्योग कर रही थी लेकिन गई नहीं बहुत बड़ा शुकुन है मैं आपको बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं बहुत बहुत सुबकामनाई देता हूं थैंक्यों